हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज बात करेंगे सौरभ मुखर्जी के पोर्टफोलियो में से टॉप IT stocks के बारे में। जो भी स्टॉक उनके किसी भी पोर्टफोलियो में है एंड IT stocks है, उनको इस वीडियो में कवर किया गया है। एज अभी IT stocks काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पे अवेलेबल है, तो उनको लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में शामिल करने का काफ़ी अच्छा मौका करंट सिनेरियो में नज़र आता है। तो सबसे पहले बात करेंगे कि जो IT sector है वो अभी प्रेशर में क्यों दिख रहा है। उसका मेजर रीज़न एट्रिशन रेट है। एट्रिशन रेट काफ़ी हाई हो चुका है सारी इंडियन IT companies में। जैसे मैंने न्यूज़ की कटिंग लगाई है, आप देख सकते हैं, सारी न्यूज़ यही बताती है, Indian IT industry battling all time high attrition rate, Cognizant attrition rate is 33%, major IT companies are facing high attrition rate. फिर एक न्यूज़ है, talent churn in IT sector may stabilise in next six month. तो अगले छः महीने में ये एट्रिशन रेट काफ़ी स्टेबलाइज हो सकती है एंड उसके बाद जो ये सिचुएशन है ये नहीं रहेगी, तो स्टॉक वापस अपने लेवल पे आते हुए नज़र आएंगे। एट्रिशन रेट कैसे काउंट करते हैं, लाइक कितने एम्प्लॉय कंपनी को छोड़ के जा रहे हैं उसे हम ऊपर रखेंगे, then divide करेंगे कितने उस पर्टिकुलर पीरियड पीरियड में टोटल एम्प्लॉय है। इस टाइप से एट्रिशन रेट को कैलकुलेट कर सकते हैं। लाइक किसी कंपनी से अगर 40 पीपल छोड़ के जाते हैं एंड उस कंपनी में 100 पीपल टोटल काम कर रहे हैं, तो उस केस में एट्रिशन रेट 40% आएगा। एट्रिशन रेट बढ़ने की वजह से IT companies को नए एम्प्लॉयज़ को हायर करना पड़ता है, कुछ ज़्यादा उनको पैकेज दे के। उस केस में कंपनी एंड फिर जो नए एम्प्लॉय होती है उनको फिर से ट्रेनिंग देना पड़ता है, जिससे कि कंपनी को प्रॉफिट में थोड़ा सा नुकसान होता है एंड कंपनी अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है उसको बचा के नहीं रख पाती है। इस वजह से कंपनी का जो प्रॉफिट है वो थोड़ा कम होता है। इस वजह से अभी IT companies loss में की मीन्स की नीचे के लेवल दिखाती हुई नज़र आ रही है। अभी मैंने एक पोस्ट किया था रिसेंटली 50 मिनट्स पहले, जिसमें मैंने लिखा था कि आपके अकॉर्डिंग बेस्ट IT stock कौन सा है। तो आप ऐसे पोल्स के अंदर ज़रूर पार्टिसिपेट करें, जिससे कि आपको भी पता चलेगा कि इसका लोगों के बारे में अभी करंट मार्केट सिनेरियो में क्या राय बनती हुई नज़र आ रही है। लाइक आप देख सकते हैं tcs का स्टॉक जो कि अराउंड 35% वोट जिसको मिले हैं एंड 50 मिनट्स में अराउंड 104 लोगों ने वोट किया है। तो आप भी ऐसे पोल में पार्टिसिपेट करें, जिससे कि जैसे ये 100 लोगों ने वोट किया है तो वो ये सारे 100 लोग कोई मनोरंजन के पर्पज़ से ये चैनल नहीं देखते हैं, वो सारे स्टॉक मार्केट में या तो अपना इन्वेस्टिंग करते हैं या स्विंग ट्रेड करते हैं, तो उसी वजह से ये चैनल को देखते हैं। तो 100 ऐसे लोग जो मार्केट में एक्टिव हैं, जो मार्केट की जानकारी रखते हैं, वही इसमें वोट करते हैं, तो आपको भी काफ़ी अच्छा आइडिया लग सकता है इस टाइप के पोल से। उसके बाद एक मैंने पीटर लिंच की एक कोट को कोट किया था कुछ दिन पहले। वो ये बोलता है कि stock aren't lottery tickets. Stock जो है वो लॉटरी टिकट नहीं है, behind every stock is a company. हर सारे स्टॉक के पीछे एक कंपनी है। If the company does well over time the stock do well. अगर कंपनी अच्छा करेगी, प्रॉफिट रेज करेगी, प्रॉफिट बुकिंग करेगी, तो उस केस में स्टॉक भी over the period of time हमें अच्छे रिटर्न देंगे। तो हमें ऐसी कंपनी फाइंड आउट करनी है जो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी हो, ना कि हमें किसी की एडवाइस लेके या किसी को देख के स्टॉक को बाय करना है। तो सबसे पहले आज के बारे में जिन स्टॉक्स के बारे में बात करें, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, TCS का स्टॉक जिसने लास्ट फाइव ईयर्स में 174.39% के रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए हैं। ये मार्सेलस के Consistent Compounder Portfolio का हिस्सा है। करंटली इस स्टॉक ने जो मैक्सिमम हाई लगाया था अराउंड 4000 के आसपास लगाया था एंड करंटली ये स्टॉक वहाँ से काफ़ी अच्छे डिस्काउंट के बाद 3439 के लेवल पे अवेलेबल है। अगर इस TCS के प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो thirty two point seventy two point three zero percent की प्रमोटर होल्डिंग है, कोई स्टॉक प्लेजिंग नहीं है। आरओसी लास्ट पाँच साल का 47.8% है, आरओई 43.6% है। जैसे कि हम ये फंडामेंटल एनालिसिस के डेटा देख रहे हैं, तो आज मैंने एक लेटेस्ट वीडियो अपलोड किया है जिसमें एक सिंपल स्ट्रेटजी बताई है, प्लस साथ में स्टॉक पिकिंग के लिए डेटा बताया है कि किन किन डेटा को आपको देखना चाहिए। तो वो वीडियो आई बटन पर क्लिक करके आप ज़रूर देखें, जिससे आपको ये पता चलेगा कि आप किसी पर्टिकुलर स्टॉक को कब बाय करें एंड कब उसको सेल करें, क्योंकि सेल करना भी टाइम टू टाइम इंपॉर्टेंट इस वजह से हो जाता है कि आप देखेंगे कि पिछले एक साल की, एक साल पहले जो प्राइस थी, लगभग सारे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक अभी उसी प्राइस पे मिल रहे हैं, like HDFC bank, Bajaj finance, TCS, Infosys। तो समय समय पे प्रॉफिट बुकिंग भी काफ़ी ज़रूरी हो जाती है। TCS के केस में डिविडेंड यील्ड जो है 1.25% है, डेट टू इक्विटी रेशियो काफ़ी कम है 0.09, फ्री कैश फ्लो जो है 37,000 करोड़ का फ्री कैश फ्लो कंपनी ने जनरेट किया है लास्ट वन ईयर में। स्टॉक का पी अभी 32.9 है एंड इंडस्ट्री का पी 26.9 है। अगर चार्ट पे देखें तो यहाँ पे 3100 के आसपास एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट TCS के स्टॉक ने लिया है एंड उसके बाद से स्टॉक ने ऊपर के मूव भी दिखाए हैं। स्टॉक जब अपने 50 डे के मूविंग एवरेज, जो कि चार्ट पे आपको रेड लाइन दिख रही है, उसको अगर ऊपर की तरफ क्लोजिंग देता है तो शॉर्ट टर्म में स्टॉक बुलिश होगा एंड उसके बाद स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छे मूवमेंट देखने को मिलेंगे। अगर यहाँ से कोई भी डिप आती है तो इस स्टॉक में आप बाइंग करके चल सकते हैं। Next stock L and T technology service services, ये मार्सेलस के राइजिंग जाइंट पोर्टफोलियो का हिस्सा है एंड करंटली ये अराउंड 3580 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। इसने लास्ट फाइव ईयर्स में 388% के रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए हैं।
ltts के केस में प्रमोटर होल्डिंग 73.90% है, जो कि हायर साइड पे है, जो कि एक अच्छी बात है। आर ओ सी 36.8% पे है एंड आर ओ ई 25.1% पे। दोनों ही डेटा काफ़ी अच्छे लेवल पे नजर आते हैं। डिविडेंड यील्ड ltts के केस में 0.62% है। ये मिड कैप ऑर्गेनाइजेशन है। Mid cap company generally dividend कम देती है क्योंकि वो अपने प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करके और ग्रो करने में ज़्यादा ध्यान देती है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.11 है, ज़्यादा डेट नहीं है कंपनी पे। फ्री कैश फ्लो 765 करोड़ का फ्री कैश फ्लो कंपनी ने जनरेट किया है, काफ़ी अच्छी बात है। स्टॉक का पी करंटली 39.4 है, जबकि इंडस्ट्री का पी 26.9 है। इंडस्ट्री के पी के एवज में अभी भी ये स्टॉक प्रीमियम लेवल पे ट्रेड करता हुआ नजर आता है, क्योंकि ये engineering and R and D services में काम करने वाली काफ़ी अच्छी कंपनी है। इस वजह से ये प्रीमियम पे हमेशा आपको ट्रेड करते हुए मिलेगी। अगर ltts के चार्ट को देखा जाए तो इसने हाई लगाया था अराउंड 5947 का। उसके बाद ये स्टॉक लगातार नीचे आ रहा है, प्लस करंट मार्केट सिचुएशन की वजह से और नीचे आया है। 3300 का एक सपोर्ट था इस स्टॉक का, वहाँ से सपोर्ट लेके स्टॉक ने वापस ऊपर के लेवल दिखाने स्टार्ट किए हैं। इसी में सेम स्टोरी बनती हुई नजर आ रही है। जब भी ये स्टॉक अपने 50 डे के मूविंग एवरेज से ऊपर की तरफ ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक बुलिश हो जाएगा एंड आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छे लेवल भी ये स्टॉक दिखाने में कैपेबल होगा। नेक्स्ट स्टॉक है इन्फो एज इंडिया, जिसे हम नौकरी डॉट कॉम भी बोलते हैं। ये स्टॉक करंटली 3826 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है एंड लास्ट फाइव इयर्स में इस स्टॉक ने 268% के रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए हैं। ये सौरभ मुखर्जी के राइजिंग जायंट पोर्टफोलियो का हिस्सा है। नौकरी के केस में प्रमोटर होल्डिंग 38.7%, 17% है एंड एफ आई आई की होल्डिंग भी 33% है। जिस किसी भी स्टॉक में आप प्रमोटर होल्डिंग कम देखने को मिले उसमें आप एफ आई आई का डेटा भी जरूर देखें। Return on capital employed last पाँच साल का 15% है, जो कि काफ़ी सही लेवल पे नज़र आता है। रिटर्न ऑन इक्विटी 24% है, वो भी काफ़ी सही लेवल पे नज़र आता है। डिविडेंड यील्ड 0.21% है, ये कम इस वजह से है क्योंकि ये भी एक मिड कैप कंपनी है एंड मिड कैप कंपनी अपने प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करने में ज़्यादा बिलीव करती है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0 है, मीन्स कोई डेट नहीं है कंपनी पे, डेट फ्री कंपनी है। हमेशा जो डेट फ्री कंपनी होगी वो मुश्किल समय में आपको ज़्यादा नहीं गिरेगी, प्लस वो कंपनी वापस जब मार्केट की कंडीशन सही होगी तो डेट फ्री कंपनीज वापस उठने में सबसे ज़्यादा तेज़ी से ऊपर उठती है। Free cash flow last one year में माइनस फिफ्टी सिक्स करोड़ का हुआ है, मीन्स फिफ्टी सिक्स करोड़ का कंपनी ने लॉस दिखा, दिखाया है। बट अगर लास्ट थ्री इयर्स की बात करें तो अराउंड 455 करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी कंपनी ने जनरेट किया है। करंटली स्टॉक का पी 18.2 है एंड इंडस्ट्री का पी 46.8 है।
अगर चार्ट पे नौकरी के चार्ट को अगर देखा जाए तो देखेंगे कि इसने हाई अराउंड 7400 का लगाया था एंड उसके बाद 3400 के लेवल पे एक सपोर्ट को दिखाने के बाद स्टॉक फिर से ऊपर जाना स्टार्ट किया है। 50 डे का मूविंग एवरेज को टच किया था बट उसके ऊपर की क्लोजिंग नहीं आई थी। उसके ऊपर से उसके ऊपर की अगर क्लोजिंग आती तो स्टॉक के अंदर थोड़े मूवमेंट ऊपर की तरफ और देखने को मिल सकते थे। बट 3400 से लेके करंट लेवल के बीच की अगर आपकी बाइंग है तो फ्यूचर में ये स्टॉक काफ़ी अच्छे रिटर्न आपको दे सकता है। तो ये थे तीन स्टॉक जो कि टीसीएस जो कि Consistent Compounder का हिस्सा है, L T T S and Info Edge जो कि राइजिंग जाइंट पोर्टफोलियो का हिस्सा है। तो ये तीन स्टॉक अगर आपको बाई करने हैं तो आप अपना खुद का एनालिसिस करके इस किसी भी स्टॉक में अपनी बाइंग कर सकते हैं। Thank you for watching this video.